नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि Himachal Pradesh state electricity board limited द्वारा जो है वो Junior helper और टी मेट की जो है अठारह सौ बानवे वैकेंसी जो है वो निकाल दी गई है। तो इसका फॉर्म कैसे भरना है वो पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए और ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखिए, क्योंकि थोड़ी सी मिस्टेक से भी आपका जो है वो फॉर्म जो है वो कैंसिल हो सकता है। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, नोटिफिकेशन को जो है शुरू करते हैं और बताते हैं कैसे जो है Junior helper और टी मेट का जो है बिजली बोर्ड का फॉर्म भरना है। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं Himachal Pradesh state electricity board द्वारा जो है वो नोटिफिकेशन जारी की गई है आज 19 मार्च 2020 को। तो इसमें हम बताने वाले हैं आपको कि एप्लीकेशन फॉर्म जो है आपको कैसे भरना है। तो सबसे पहले जो है आपको Himachal Pradesh W W dot H P S E B dot com पे जो है ये नोटिफिकेशन मिल जाएगी। वहाँ से आपको ये नोटिफिकेशन डाउनलोड करना है। 12 पेज का ये नोटिफिकेशन होगा। तो कैसे आपको फॉर्म भरना है वो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है आपने जो भी आपके जो भी डॉक्यूमेंट होंगे वो आपको सेल्फ अटेस्टेड फोटो कॉपीज़ जो है आपको फॉर्म के साथ जो है सेंड करना है, जो कि सर्टिफिकेट रहने वाले हैं, एक मैट्रिक का और एक आपका जो रहेगा वो रहेगा आईटीआई का। उसके बाद जो है नेक्स्ट होंगे आपका जो अगर आपके पास दूसरा है एक्सपीरियंस का कोई सर्टिफिकेट है या फिर आपकी जो कैटेगरी है उसका, और one passport size recent photograph to candidate duly signed candidate pass pasted to prescribe box in the application form. एक फ़ोटो जो है आपको साथ में एक्स्ट्रा भेजना है और उसके बाद आधार कार्ड कॉपी जो है आपको साथ में लाना है और document original and self attested जो है वो सेल्फ अटेस्टेड आपको भेजने हैं और ओरिजिनल भी आपको इवैल्यूएशन के पंद्रह मार्क्स के जो सर्टिफिकेट होंगे वो आपको जो है वो ला भेजने होंगे। और उसके बाद जो है फ़ीस जो रहेगी वो रहेगी जनरल कैटेगरी के लिए जो है वो सौ रुपये फ़ीस रहेगी और रिजर्व्ड कैटेगरी के लिए जो रहेगी वो रहेगी पचास रुपये फ़ीस। तो आपको जो फ़ीस का अगर आप पी बैंक ड्राफ्ट बनाते हैं या फिर आपका जो पोस्ट ऑफिस में बनेगा तो आपको जो है इस पते पर जो है वो बनाना है bank draft the State Bank of India main branch near Kali Bari temple the Mall Shimla in favour of HP State Electricity Board Limited against account number H P S E B L पैंतीस ग्यारह जीरो निन्यानवे छियासी सताईस I F S S B I N four zero सात सौ अठारह। तो इस पते का जो है आपको ड्राफ्ट या पीओ बैंक आईपीओ बनवाते हैं आप पोस्ट ऑफिस से तो आपको इस पते पर जो है वो बनवाना होगा, यहाँ के लिए ये सेंड होगा। उसके बाद होगा यहाँ पर बताया गया है कि पेमेंट जो है वो कैश से एक्सेप्ट नहीं की जाएगी, बैंक ड्राफ्ट और आईपीओ ही एक्सेप्ट जो है वो किए जाएंगे। उसके बाद जो है female candidate shall be exempted from the examination fees in accordance with instruction government in department personnel जनवरी 2020। उसके बाद कुछ जनरल इंस्ट्रक्शन है, आपको ये फॉर्म में देखने को मिल जाएंगी। उसके बाद जो है वो आता है मेन आपका, आपको मैं नंबर बता देता हूँ जो कॉन्टैक्ट नंबर है, आपको भी ये जो वेबसाइट बनाई है उस फॉर्म में आपको मिलने देखने को मिल जाएगा। तो नॉर्थ जोन में आपकी तीन स्टेट आती है, धर्मशाला में जो है इसका सेंटर होगा, कांगड़ा, ऊना और चंबा। और उसके बाद जो है chief engineer operation central zone Mandi में जो है वो कौन कौन सी डिस्ट्रिक्ट आती हैं वो आपको पता होना चाहिए। तीन जोन है और साउथ जोन है वो शिमला है। तो उनके कॉन्टैक्ट नंबर यहाँ पे दिए गए हैं, आप देख सकते हैं। अगर आप पूरी जानकारी, कोई जानकारी आपको चाहिए हो तो आप इसे जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। ये धर्मशाला का है, सेकंड मंडी का है और थर्ड शिमला का है। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अगर पीडीएफ डाउनलोड करते हैं तो आपको ये मिल जाएगा। W W dot H P S E B dot com जो है इसकी वेबसाइट है। उसके बाद जो है आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है स्टार्ट हो जाता है। तो एप्लीकेशन फॉर्म में देख सकते हैं आप, सबसे पहले जो है यहाँ पर दिया गया है कि आपको एक लेटेस्ट सेल्फ अटेस्टेड जो है वो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ लगाना है। उसके बाद फर्स्ट में आता है आपको अपना नाम भरना है, उसके बाद सेकंड में फादर्स नेम भरना है और थर्ड में आपको जो है वो डेट ऑफ भरनी है इन फिगर्स और इन वर्ड, अंकों में भी और शब्दों में भी जो है आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ जो है वो भरनी है। और चौथा जो ऑप्शन है वो है आपको अपनी जो है वो जेंडर लिखना है, मेल फीमेल। उसके बाद परमानेंट होम एड्रेस आएगा आपको, आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट का नाम लिखना है, नीचे स्टेट का नाम लिखना है और पिन कोड जो है आपको डाल देना है। एड्रेस ऑफ को फॉर कोरस्पॉन्डेंस, तो जहाँ पर आप रहते हैं तो वहाँ का एड्रेस भी आप यहाँ डाल सकते हैं या अपने घर का परमानेंट एड्रेस ही डाल सकते हैं। अगर आपको जहाँ पर ये आप रहते हैं वहाँ पर ये कोई नोटिफिकेशन आती है, कोई पोस्ट आती है तो आप वहाँ पर पाना चाहते हैं तो यहाँ पर वो एड्रेस आप अपना यहाँ डाल सकते हैं। उसके बाद जो है फ़ोन नंबर या मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर आप भर सकते हैं। उसके बाद ईमेल आईडी जो है आप यहाँ पर अपनी डाल सकते हैं। उसके बाद आपको मार्क्स ऑफ आइडेंटिफिकेशन डालना है। अगर आपके कहीं पे कोई तिल है या कट लगा है तो आपको वो आइडेंटिफिकेशन जो है वो डालना है। उसके बाद जो है कैटेगरी भरनी है आपको कि आप किस कैटेगरी से जो है वो बिलोंग करते हैं, फॉर्म भरना चाहते हैं। दसवां कॉलम जो होगा वो उसी का होगा। और उसके बाद ग्यारहवां कॉलम जो है वो है आधार नंबर जो है आपको इस कॉलम में आगे अपना भरना होगा। उसके बाद जो है कि जूनियर टीममेट और Junior helper, इसके अलग-अलग फॉर्म नहीं भरेंगे, आपको जो है प्रेफरेंस देनी है। अगर आप जूनियर टीममेट की जॉब करना चाहते हैं तो आपको फर्स्ट प्रेफरेंस जूनियर टीममेट देनी है। अगर आप फर्स्ट प्रेफरेंस Junior helper की चाहते हैं तो आपको फर्स्ट प्रेफरेंस, प्रेफरेंस जो है वो Junior helper की देनी है और सेकंड टीममेट की। ऐसे आपको प्रेफरेंस दे के जो है फॉर्म भरना है। उसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है आपको वो डालनी है और उसके जो है सर्टिफिकेट जो है आपका लगेगा। देख सकते हैं आप मैट्रिक यहाँ पे चौदह जो कॉलम है वहाँ पर मैट्रिक नेम ऑफ बोर्ड भरना है मैट्रिक के यहाँ, और year of passing, total marks कितने हैं और आपने कितने मार्क्स प्राप्त किए, मार्क्स ऑब्टेन्ड में आपके आपने वो डालना है। और आगे परसेंटेज ऑफ मार्क्स में बताना है कि आपके कितने परसेंट जो है वो टेंथ में मार्क्स हैं। उसके बाद पंद्रहवां जो कॉलम है उसमें बताया गया है कि ITI wireman electrician electrical trade only name of institution जो है आपको अपना बताना है इंस्टीट्यूट का, आईटीआई का। उसके बाद ईयर ऑफ पासिंग आपने कौन से ईयर में जो है पासिंग किया है, और उसके बाद बोनाफाइड हिमाचली की जो है आपको फ़ोटो कॉपी जो है अटैच करनी है। उसके बाद self attested copy of middle matriculation certificate showing detailed marks from an school institution with Himachal Pradesh in case appoint. तो आपको जो है सेल्फ अटेस्टेड एक मिडिल या मैट्रिकुलेशन मैट्रिक की जो है फोटो कॉपी आपको साथ में भेजनी है सेल्फ अटेस्टेड करके। उसके बाद बताया गया है यहाँ पे आपको मैंने ऊपर भी बता दिया है कि आईपीओ या बैंक जो है वो भरना है, आपको नंबर दिया होगा वो डालना है आपको। यहाँ अठारहवां जो कॉलम है तो इस प्रकार जो है आपका वो जो है यहाँ पर लास्ट पे आपके साइन होंगे। तो इस प्रकार आपका पूरा फॉर्म जो है वो भरा जाएगा। जो।